दोस्तों, chandrayaan-3 के बारे में लेटेस्ट न्यूज आई है। chandrayaan-3 अंतरिक्ष एजेंसी इसरो ने बताया कि रोवर ने अपना काम पूरा कर लिया है और इसे अब सुरक्षित रूप से पार्क किया गया है और स्लीप मोड में सेट किया गया है। इसरो ने सोशल मीडिया ट्विटर पर पोस्ट कर कहा कि उन्हें उम्मीद है कि जैसे ही सूरज की किरणें चांद पर दोबारा पहुंचेंगी, प्रज्ञान रोवर फिर से एक्टिव होगा। आपको बताते चले कि चंद्रमा पर रात पृथ्वी के 14 दिन में बराबर होती है और रात में चंद्रमा का तापमान माइनस दो सौ तीस डिग्री तक चला जाता है और इतने तापमान में कोई भी मशीन काम नहीं कर सकती है। तो फिलहाल अगले 14 दिनों तक chandrayaan-3 को इंतजार करना होगा अगले सूर्य उदय तक का। इसरो के chandrayaan-3 का मिशन अब भी जारी है। प्रज्ञान रोवर और विक्रम लैंडर ने इसरो केंद्र को लगातार डाटा और तस्वीरें भेजी है। इस बीच शनिवार को अंतरिक्ष एजेंसी ने बताया कि रोवर ने अपना काम पूरा कर लिया है और इसे अब सुरक्षित रूप से पार्क किया गया है और स्लीप मोड में सेट किया गया है। अंतरिक्ष एजेंसी ने बताया कि एपीएक्सएस और एलआईबीएस पेलोड बंद है। इन पेलोड से डेटा लैंडर के जरिए पृथ्वी पर भेजा जाता है। बैटरी पूरी तरह से चार्ज है। सौर पैनल 22 सितंबर 2023 को अपेक्षित अगले सूर्योदय पर प्रकाश हासिल करने के लिए उन्मुख है। रिसीवर चालू रखा गया है। 10 दिन तक चांद से जुड़े अनसुलझे राज सुलझाने की कोशिशों के बाद आखिर हमारा प्रज्ञान रोवर गहरी नींद में सो गया। चांद पर अब एक लंबी रात है और माइनस दो सौ के पारे में प्रज्ञान रोवर और विक्रम लैंडर का काम करना मुमकिन नहीं है। लेकिन स्लीप मोड में जाने से पहले रोवर और लैंडर ने कई ऐसी जानकारियां हमको दे दी है जिनसे मानवता का भला हो सकता है। इससे पहले इसरो प्रमुख एस सोमनाथ ने कहा था कि लैंडर विक्रम और रोवर प्रज्ञान अभी भी काम कर रहे हैं और वैज्ञानिक उपकरणों के साथ हमारी टीम अब भी बहुत काम कर रही है। उन्होंने बताया था कि रोवर लैंडर 100 मीटर दूर चला गया है और हम आने वाले एक या दो दिनों में उन दोनों को सुलाने की प्रक्रिया शुरू करने जा रहे हैं क्योंकि उन्हें रात का सामना करना पड़ेगा। रोवर प्रज्ञान ने चांद के दक्षिणी ध्रुव पर रिकॉर्ड की अद्भुत घटना। इससे पहले इसरो ने गुरुवार को बताया था कि चांद की सतह पर घूम रहे रोवर प्रज्ञान ने चांद के दक्षिणी ध्रुव पर एक अद्भुत घटना को रिकॉर्ड किया है। इसे एक प्राकृतिक घटना माना जा रहा है और इसरो इस घटना के स्रोत के बारे में पता लगाने की कोशिश कर रहा है। दरअसल रोवर प्रज्ञान ने चांद पर एक खास भूकंपीय कंपन को रिकॉर्ड किया है। अब इंतजार रहेगा अगले सूर्य उदय का और फिर से एक्टिव होगा chandrayaan-3 और उसके बाद भी बहुत सारी रोचक घटनाएं और जानकारियां चांद की आनी बाकी है। सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल ज्ञान की दुनिया को अगली अपडेट के लिए।